असलाम अलेकुम फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ये मैंगो फार्मिंग के बारे में कि ये फार्म कितनी देर में तयार हो जाता है कितना खर्चा लगता है इसको तयार करने पर सलाना खर्चा कितना आ जाता है इस पर और सलाना इससे आमदन कि किसान हमारे साथ मौझूद हैं उनसे सारी इंफर्मेशन लेंगे और इससे पहले करेंगे रिक्रेस्ट के चैनल को करें सबस्क्राइब ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो भी आप तक पहुंचती रहें और फ्रेंड्स साथ ये भी बताता चलो कि ये किसान बहुत तिजर्बाकार किसान है इनके सिर्फ यही मेंगो फार्मिंग नहीं बलकि इसके इलावा इन्होंने फिश फार्मिंग भी की हुई है इसके इलावा इन्होंने अलीची के बागात भी लगाए हैं और भी इंटर्वियू शुरू करते हैं को पचीस साल ना तजर्बा कामयावियों से बर पूरिया कभी न कामयावियूंवी न कामया अच्छा इस बतायों कि यह प्छल लक्त सब्सक्राइब कितने अर्शे बाद देना शुरू हो जाता है यह तक्रीमाओन वेसे सर अपने अलाके की जो फारमिंग होती है उसे अगर तरजी दी जाए तो यह ज्यादा बैटर होती है जैसा कि यह मैंगो जो है यह मुलतान साइड का है आपने यहां पेस्जाल कोट में लगाया तो आपका कैसे कैसा पीर यहां सरा इससे पाल जब अच्छा मेर रही है यहां किस तरह की अवरेज मेर रही है अच्छा यह बताईएगा कि यह कौन सी नसल का अपने लगाया है अन्वर्टोर अच्छा सर यह स्टार्ट से बात करते हैं यह एक एकड़ में तकरीबन का आम कि कितने पोदे लगाए है यह तकरीबन है और यह कहां से खरीदे थे यह मुतान सी आज़गा किस कीमत पर खरीदे थे तकरीबन उस वकद तो यह इस किए थे जाए थे पहुत मुशिकल किये थे हमारे इदर आखर में एक पूरब गाउं है जिए इस अधर से अमने मिटी उठार ते इनका चार भई च पूरब गाउं से ही क्यों मत्टे उठाई वह मत्टी बहुत अच्छी है बरीग और खौरा मेरा है अच्छा तो सारी यह बताएं जब आपने 25 साल पहले इनको खरीदा था तो वह 20 रपे को आपको पोदा मिला तो आज इसका क्या रेट आइक पोदेगा बड़ेगा बड़ अच्छा सार इस एक और बात बताएं कि यह किन अलाकों में यह वार्मिंग काम आज है कि मुलतान के उधर अधर अलाके में इसका अरसल वगा एक और काम है अगर पानी जबीन का वाटर लेवल जो सो फुट के रिब हो नीचे जो फुट के रिप गर रिख रिव नीचे त से कि आवापट बहुत लगता है जमा खेता दूंदली बेटानी मेलता है। जार के लिए सेल करते हैं या कि यह कि पका के समय है कि सालाना तक्रीब आप कितने का सेल कर लेते हैं कि एक एक तक्रीब में उपकार के करते हैं सब्सक्राइब कितने एकड़ पे में हुई था यह 18 एकड़ का फॉर्म में तो फी एकड़ 85,000 में यह तक्रिबन से लो तो एक एकड़ में सलाना जो खर्चा आपका वो क्या आता है पाल चलाना पानी लगाना गोड़ी करना अच्छा यह बताईएगा कि आप यह फुद तुड़ाई करके सेल करते हैं या के यह जो खर्चा करता है वो पारी ही करता है यह पहले सारा साल खर्चा खुद करना है और बाद में 85,000 में उसे दे देना है यह आपको तक्रिबर 55,000 ह यह यह तो फिर नुकसान में जा रहा है ना कि ठेका भी अगर ठेके पे दें तो वह भी कितना ठेका चार रहा है वैसे जमीन के यह आपर 35,000 हुद तो ज्यादा कोई कारामन नहीं है लहाजा बेटर यह एक जिस अलाके में जो बाग लगता है वह उसी अलाके में रहाए तो ज्यादा बेटर है तो अगर एक साल फाल लगा एक साल ना लगा तो क्या आपने कभी इसे खत्म करने का नहीं सूचा नहीं क्या करना चाहेंगे अमरूद की काष्ट आम है तो आप इसे अमरूद के साथ रिप्लेस कर देते हैं इतनी जमी इतना बड़ा बाग और फाइदा काम कैसे बर्दाश कर लेते हैं बस यह हमने लगाया बड़ शोल से इसको काटने को दिल नहीं करता है इसे फॉर एवर चलाते रहेंगे इन्शालला चलाते रहें परिंदे आते हैं बाहर से वह इदर रात गुजार चाहिए बड़ी बात दिन को भी आते हैं और आम पकता है हैं बहुत जानवर आदे हैं माशाळला आपकी कहने की मुराओ सिरफ अपना फाइदा ना सोचो सादो मखलुक खुदा का फाइदा भी सोचना चाहिए इसकी स्प्रे कौन कौन सी होती है इसको स्प्रे zло कितर कं नकी कोते हैं racial bend bueno hehow करते हैं यहा मीडर तीले वास्थे चशी đãी ताह हो चट तो जिक तर रहे हम कि इतना संद यह बाद से हैं किसे करवाते हैं खुद न भादे कि पहले आस से करें मशीन बि-हम देखना पसंद करेंगे इसे इस आला हम क्यों से दिका थे हैं अच्या फ før आम के आम तोर पर जड़ जाते हैं जड़निस के बचने के लिए किसी कईवार्दा जड़न pill करने है भी जड़न के लिए से राप्टा किया है बहुँ सारे जड़न राप्टा भी और्स पर जड़ी नहीं पानी वाटर लेवल बहुत अवारे तो आपकी मेली-जूली कैफियात हैं, आप खुश भी हैं मखलुक-खुदा के लिए परेशान भी हैं कि जादा फाइदा नहीं है, लेकिन फाइदा इतना नहीं होगा। सिर्फ मश्रा देंगे उन बाईयों को कि ये स्यालकोड की जमी में मैंगो का आश करना चाहें। मैंगो की लेटेस्ट किसम की वराइटी सुने आ चुकी हैं। तो अगर शायद इससे कोई और किसम का नसल का बाग हो जो हमारे लाके में कामयाब हो जाएंगे। आप और लगाएंगे। माशाला इस तजर्बे को जारियों सारी रखने का इरादा रखते हैं। बड़े कमिटड शक्सियती माशाला जो काम करते हैं उसे पाई तकमीर तक पहुंचा कर दम लेते हैं। यह भी कामयाब बंदे की निशानी हैं। अच्छा सर्चा सुना है कि ट्रॉक लगाने से वह इसका फ़ड रूक जाता है तो आपने कभी यह तजर्बा भी लग तक करके देखिए। कि इसकी सालाना रूटीन बता दीजिये तो षया ज्या गौडीयां पानी ने कितनी बार वगर गौड़ी करते हैं हमसाल में थे वह अगरर शेम में मेन घंदा है चात्य अपना वगर निस की फाल नीतल है। कि यह आपको पड़ गया तेल पड़ गया आपको इसे इसे बीड़ा पड़ फाल को नहीं कि अगार गया और फॉल देख रह देख रहें कुछ दिर्गत उनने बिल्कुल भी फाल नहीं है उसी क्या रिजेन एक साल लगता कितने साल बाद ये पोदा बुड़ा हो जाता है अगर केर की जाए तो काफी साल हासाल चल जाएगा मैंगो फार्मिंग पर आपने अपने तक्जरबेगी रोशनी में जबादस इंफरमेशन शेयर किया आपका बहुत बहुत शुक्रिया तो जी फ्रेंड्स बाबा जी ने बह क्लतान वाली साइड के लिए तो अच्छी है लेकिन सैल कोड़ वगेरा अलाकों के लिए अच्छी नहीं है अगर आप इन अलाकों में फार्मिंग करना चाहते हैं तो मुक्तलिफ बागात है जैसे अमरूद की फार्मिंग आप कर सकते हैं लेमन की फार्मिंग आप कर सकते हैं इसके अलवा अलिची की फार्मिंग कर सकते हैं और इसके लावा सबजियां बहुत सारी हैं जिनके आप करके फार्मिंग तो अच्छा जल्टा हासल कर सकते हैं लेकिन मैंगो फार्मिंग गर अलाकों के लिए ही बेस्ट है तो अगर पसंद आए तो लाइक शेड़ कुमेंट जरूर करें